यस, SEJU Sir के साथ में आप सभी का स्वागत और अभिनंदन है। और मिलते हैं आज SEJU Sir से। तो मैं आपको लेकर के चलने वाला हूँ क्लास टेंथ का जो सिलेबस है अपने पास में, वो विशेष करके एनसीईआरटी का जो भी राजस्थान है ना माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की तरफ से चल रहा है। तो इस पूरे सिलेबस के अंतर्गत मैं आपसे आज रूबरू होने वाला हूँ और आज आप मेरे इस चैनल के ऊपर देख भी रहे हो, है ना। पूरे टेंथ के सिलेबस के अकॉर्डिंग आप लोग देखोगे तो chapter first, second, third, fourth, fifth हालाँकि उन्होंने रिमूव कर दिया है, तो नई जो बुकें आई है उसमें चैप्टर नंबर जो फिफ्थ है जिसमें आप लोग देखोगे पीरियोडिक टेबल का मामला, तो वो इस सिलेबस में इस बार नहीं है। फिर उसके बाद में आप लोग जाओगे बायोलॉजी के अंदर, टेंथ के अंदर, तो टेंथ की बायोलॉजी के अंदर जैव प्रक्रम हो जाएगा। उसके बाद में नियंत्रण और समन्वय है अपने पास में, जंतुओं में जनन की घटनाएँ ये अपने सिलेबस के अंदर है। उसके बाद में जैव विकास है, उसमें कुछ चैप्टर थोड़ा सा हटा रखा है, है ना। तो फिर उसके बाद में नेक्स्ट अपन चलते हैं प्रोसेस पे। तो अगला जो प्रोसेस दे रखा है वो अपन चलते हैं फिजिक्स के ऊपर। और फिजिक्स के अंदर भी आप देखोगे तो प्रकाश का परावर्तन अपवर्तन अभी भी है। उसके बाद में प्रकाश, मानव नेत्र, रंग बिरंगा संसार ये भी है। उसके बाद में आप लोग जाओगे टेंथ के science के अंदर तो आपको चैप्टर मिलेगा आगे विद्युत का, इलेक्ट्रिसिटी का, वो भी सिलेबस में है। फिर उसके बाद में आप लोगों को मिलेगा मैग्नेट यानी कि विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव, तो वो चैप्टर भी आपके सिलेबस में है। फिर आप बायोलॉजी में जाओगे तो ऊर्जा के स्रोत, हालाँकि चैप्टर को इस बार हटा दिया है। पर्यावरण का कुछ टॉपिक है इस बार, है ना, पारितंत्र है वो चैप्टर है। फिर उसके बाद में जो सब पोषण विकास का चैप्टर था उसको वापस हटा दिया है, यानी कि दो चैप्टर आपके पर्यावरण के, के हटा दिए हैं और एक चैप्टर आपके केमिस्ट्री का हटा दिया, यानी कि तीन चैप्टरों को हटाया है। और इससे कोई फर्क नहीं पड़ा सिलेबस के ऊपर देखा जाए तो मोटा-मोटा देखा जाए, यानी कि बड़े-बड़े चैप्टर जो थे वो एज इट इज पड़े हैं, केमिस्ट्री के, बायोलॉजी के, फिजिक्स के। केमिस्ट्री का एक गया है और बायोलॉजी का तो कुछ गया ही नहीं है ना, कि लास्ट का जो नाइन्थ का चैप्टर था, जो नाइन नंबर चैप्टर था उसमें थोड़ा बहुत कुछ हटाया। और फिर पर्यावरण के कुछ टॉपिक है। तो मैं आपको रूबरू करवाना चाह रहा हूँ पूरे टेंथ के एनसीईआरटी के सिलेबस के रेस्पेक्ट में, जिसमें मैं हर चीज़ को आपके सामने रख रहा हूँ। यहाँ पे आप लोग इसको देखते जाइए और क्या-क्या चीज़ें किस-किस हिसाब से डेकोरेट करके रखी है। ये आप लोग चैप्टर वन में जाओगे तो चैप्टर वन के अंदर आप देखोगे इसमें तो कैसे जिंक की रिएक्शन सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ हो रही है, या फिर दानेदार जिंक के साथ में तनु सल्फ्यूरिक अम्ल की अभिक्रिया कैसे होती है, किस रेस्पेक्ट में होती है, ये ऊष्मा छो मतलब छेपी अभिक्रिया होती है कि ऊष्मा छेप शोषी या छेपी, ये सारी चीजें हैं। फिर उसके बाद में आप लोग यहाँ पे देखोगे तो पीएच स्केल, पीएच स्केल क्या होती है, पीएच स्केल की रेंज कहाँ तक होती है, अम्ल क्या होते हैं, क्षार क्या होते हैं, पीएच जो रहती है उसकी परास क्या होती है, इसकी खोज किसने की थी और पदार्थों की पीएच को कैसे मापा जाता है, ये सारी चीजें आप लोगों को इस सिलेबस से मिलने की। यस, नेक्स्ट आप देखोगे तो यहां से आप देख सकते हो कि अगर जिंक सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्शन करती है तो निकलने वाली गैस कैसी होती है और उसकी आप पहचान कैसे करोगे। ये तो जो दिख रहा है आपको, ये तो केवल चित्र है क्लास के जिसके अंदर मैंने पढ़ाया है, लेकिन आप लोग जब रियल में मेरी क्लासों को देखोगे तब आपको पता चलेगा। एक एक चीज को मैंने लाइव आपको समझा रखा है। यहाँ पे आप देख रहे हो जैसे कि चूने के पानी के अंदर आप लोग सोडियम बाइकार्बोनेट या फिर रिएक्शन करवाते हो तो क्या होता है, या फिर लवण है जिसमें अम्लीय लवण है, क्षारीय लवण है, उदासीन लवण है, इनकी पीएच कैसी होती है और कैसे अम्ल क्षार आपस में अभिक्रिया करके इस इस प्रकार के लवण बनाते हैं। मेटालिक कंडक्टिविटी, धातुओं में चालकता कैसे होती है, कौन सबसे ज्यादा चालक होती है, कौन कम चालक होती है, कौन कुचालक की तरह व्यवहार करती है, तो ये चीजें आपको देखने को मिलेगी। या सबसे गजब की बात होती है, यहां से बोर्ड के अंदर क्वेश्चन बनता है एक्वा रेजिया या फिर भभकता द्रव या जिसको अपन रॉयल वाटर के नाम से जानते हैं, तो जिसमें HCl और HNO3 यानी कि नाइट्रिक एसिड इनको किस रेशियो में मिलाते हैं और ये एक्वा रेजिया क्या काम करता है, ये फ्रेशली प्रिपेयर्ड सॉल्यूशन होना चाहिए या फिर इसमें क्या-क्या गुण होते हैं। फिर आप देखोगे ये चैप्टर नंबर आपके फोर के रेस्पेक्ट में है जिसमें आयनिक यौगिक है, विद्युत संयोजक यौगिक है। ये चैप्टर थर्ड के अंदर कुछ पॉइंट आपको यहां से मिलने वाले हैं जिसमें धातुएं कैसे इलेक्ट्रॉन त्यागती है या फिर अधातुएं कैसे इलेक्ट्रॉन ग्रहण करती है, आयनिक बंध कैसे बनते हैं, विद्युत संयोजक यौगिक कैसे बनते हैं, ये सारी चीजें आपको चैप्टर थर्ड से मिलेगी। यस, आप लोग चैप्टर थर्ड के अंदर जाओगे तो वहां आपको एक प्रोसेस मिलता है थर्मिट अभिक्रिया। आप यहां पे देख पा रहे हो थर्मिट अभिक्रिया जो RAILWAY ट्रैक्स है उनको जोड़ने के लिए कैसे रिएक्शन होती है, मैंने लाइव एक एक चीज को मेरी क्लासों के अंदर बता रखा है। क्लासें कैसे होगी मैं वो भी आपको बताऊंगा। यस, आप जैसे ही धातुओं का शुद्धिकरण पूछते हो, पढ़ते हो, एनोड मड क्या होता है या फिर एनोड क्या है, कैथोड क्या होता है, कैसे एनोड का एक मोटा तार होता है, कैथोड का पतला तार ये टाइम के साथ मोटा होता है, तो ये सारी चीजें मैंने आपको क्लासों के थ्रू बता रखी है। आप लोग क्लासों को एंजॉय करोगे तो हर एक चीज समझ में आएगी। कार्बन के अपरूप है जिसमें ग्रेफाइट है, फुलरीन है या फिर हीरा है, इसकी संरचना कैसे बनती है, इनके अंदर कैसे कैसे गुण होते हैं, इनके कहां कहां उपयोग होते हैं। सबसे ज्यादा बच्चों को दिक्कत होती है हाइड्रोकार्बन में, हाइड्रोकार्बन का वर्गीकरण हो या फिर हाइड्रोकार्बन की संरचनाओं के रेस्पेक्ट में हो, और सबसे ज्यादा दिक्कत होती है बच्चों को इधर की तरफ नोमेनक्लेचर करने में। ये जो नामकरण की घटना है इसमें बच्चों को समझ में नहीं आता कीटोन क्या होता है, एल्डिहाइड क्या होता है, कार्बोक्सिलिक एसिड क्या होता है, अल्कोहल ग्रुप क्या होते हैं, प्रतिस्थापी समूह क्या होते हैं, समावयवी क्या होते हैं, जैव शक्ति सिद्धांत क्या होता है, सबसे ज्यादा दिक्कत आती है। लेकिन एक एक चीज को मैंने वीडियो के अंदर सॉल्यूशन देकर के एक एक चीज को आपके सामने हर क्लास को लाइव देकर के आपको बहुत अच्छे से समझा के रखा है। मैं अभी क्लासों का लिंक दिखाऊंगा आपको। कार्बनिक अभिक्रियाओं के अंदर दहन की अभिक्रिया होती है, ऑक्सीकरण की अभिक्रिया होती है, प्रतिस्थापन की अभिक्रिया होती है, संकलन या फिर संयोजन की अभिक्रिया होती है, वो रिएक्शनें कैसे होती है वो कंप्लीट मामला मैंने दिखा रखा है।
यस, तुम्हारे चैप्टर पाँच नंबर को हटा दिया, लेकिन फिर भी मैंने आपके नॉलेज के लिए इस चैप्टर को कंप्लीट करवा रखा है। ये चैप्टर नंबर फोर में से आप देखोगे चार में से मिसेल कैसे बनती है, क्या उसमें जल रागी भाग होता है, जल विरागी भाग क्या होता है, हाइड्रोकार्बन पूंछ क्या होती है, या फिर उसमें जो मिसेल बनते हैं उसमें कैसे छोटे छोटे अणु होते हैं, मिसेल की संरचना कैसे बनती है, ये आप जब एक्सपर्ट फैकल्टियों से सीखोगे तभी आपको पता पड़ेगा कि रियल में science का एक आनंद क्या होता है। ओके, आप लोग देखोगे चैप्टर नंबर फाइव को आपके सिलेबस से तो हटा दिया, लेकिन फिर भी मैंने करवा रखा है। क्या इसमें डोबेराइनर का त्रिक नियम होता है, या फिर आवर्त में वर्ग में क्या क्या गुणधर्म कैसे बदलती है, आवर्त सारणी क्या होती है, आवर्त सारणी में क्या क्या ब्लॉक होते हैं, क्या आवर्त होते हैं, क्या वर्ग होते हैं, किस वर्ग में कौन कौन से लक्षण होते हैं, ये सारी चीजें आपको बहुत अच्छे से मैंने एक्सप्लेन कर रखी है। फिर अपन थोड़ा सा बायोलॉजी की तरफ चलते हैं। बायोलॉजी के अंदर मानव का पाचन तंत्र, पाचन तंत्र के चित्र कैसे बनते हैं, विद इन दो से तीन मिनट में आपको चित्र को कैसे कम टाइम में आप कवर कर सकते हो, ये सारी चीजें होती है। पेड़ पौधों में जब प्रकाश संश्लेषण होता है तो उसमें स्टार्च बनता है, या फिर ग्लूकोज का जब श्वसन होता है, जब उसका रेस्पिरेशन होता है तो किस प्रकार से एटीपी के रूप में एनर्जी बनती है, वायवीय श्वसन क्या होता है, अवायवीय श्वसन क्या होता है, वो सारी चीजें मैंने करवा रखी है। पेड़ पौधों के अंदर आप लोग जानते हो जो पत्तियाँ होती है, पत्तियों के ऊपर पाए जाते हैं रंध्र, वो रंध्र कैसे खुलते हैं, कैसे बंद होते हैं, कैसे वाष्पोत्सर्जन होता है, क्या द्वार कोशिकाएँ होती है, ये सारी चीजें आपको देखने को मिलेगी। यस, उसके साथ में आप लोग देखोगे मानव में श्वसन की प्रक्रिया, रेस्पिरेशन की प्रक्रिया, मानव में हृदय की संरचना। सबसे ज्यादा बच्चों को दिक्कत होती है, सर हमसे हृदय का चित्र नहीं बनना। आप क्लासों को तो देखिए, एक ही क्लास में डायग्राम के माध्यम से और नीट एंड क्लियर बहुत कम से कम टाइम में और विथ एक्यूरेसी ना कैसे चित्र बनते हैं। आप लोग मानव में उत्सर्जन तंत्र का चित्र देखोगे, मानव में नेफ्रॉन की संरचनाओं का चित्र देखोगे, ये सारी चीजें आपको बहुत कुछ सिखाएगी। ये देखिए रंग बिरंगे चित्र सब हाथ से प्रिपेयर कर रखे हैं, चाहे वो मानव तंत्रिका हो, मानव का मस्तिष्क हो, ये मानव में प्रतिवर्ती क्रिया हो या फिर सिनेप्स की प्रक्रिया हो, कैसे ये रिएक्शनें होती है, सब चीजें आपको लाइव के अंदर मैंने आपको एक एक क्लास के अंदर बहुत अच्छे से परोस रखा है। मानव में ग्रंथियाँ कैसे काम करती है, तना जो होता है वो कैसे धनात्मक प्रकाशानुवर्ती और ऋणात्मक गुरुत्व-, गुरुत्वानुवर्ती काम करता है, कौन-कौन से हार्मोन होते हैं मानव में, ये पेड़ पौधों के अंदर स्पर्शानुवर्तन हो, चाहे पेड़ पौधों में जलानुवर्तन हो, चाहे रसायनानुवर्तन हो, ये अनुवर्तन होते कैसे है, पेड़ पौधे कैसे इनको एडॉप्ट करते हैं, ये सारी चीजें आपको सीखने को मिलेगी। टेंथ के अंदर science का सिलेबस मैंने कंप्लीट सिलेबस आप लोगों के लिए इतना एकदम अच्छे से करवा रखा है, आप कहीं पे भी किसी अदर सोर्स से देख लेना, लेकिन यहाँ से कंपेयर करना कितना आपको क्वालिटी के साथ मैटर मिलता है, है ना। बहुत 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 अच्छे से विद्यार्थी, अभी हजारों की संख्या में विद्यार्थी हमारे साथ में जुड़े हैं। तो मैं एक बार आपको और इंडिकेट कर रहा हूं कि इन क्लासों को आप लोग एंजॉय कीजिए, देखिए। यस, ये पेड़ पौधों के अंदर जनन की प्रक्रिया बता रखी है, ये सजीवों के अंदर है ना, प्लेनेरिया के अंदर पुनरुद्भवन कैसे होता है, अमीबे के अंदर द्विखंडन कैसे होता है, राइजोपस के अंदर बीजाणु समागम कैसे होता है, ब्रायोफाइटा की जो पत्ती होती है, लीफ होती है, उसके अंदर कायिक प्रवर्धन होता है, है ना, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है, तो कैसे होता है।
आप लोग यहाँ से देखोगे रिप्रोडक्शन के बारे में, मादा जनन तंत्र, मादा जनन तंत्र में कौन-कौन से पार्ट होते हैं, ये कैसे वर्क करता है, नर जनन तंत्र, नर जनन तंत्र के कंप्लीट पार्ट, नर जनन तंत्र की कंप्लीट संरचना। उसके साथ में आप इधर देखोगे तो एक पुष्प के अंदर जनन कैसे होता है, पुष्प में क्या परागनली होती है, क्या बीजांड होते हैं, क्या अंडाशय होता है, कैसे फल का निर्माण होता है, कैसे इसमें निषेचन की प्रक्रिया होती है, परागकण क्या होता है, परागण की प्रक्रिया क्या होती है। एक एक चीजों को जब आप क्लास देखोगे तब जाके पता चलेगा। आप हो या आपके छोटे भाई जो भी इस बार टेंथ के अंदर है और टेंथ की science अगर कंप्लीट करवाना चाहती है और अच्छी क्वालिटी के साथ में आपने कहीं और से पढ़ी होगी, लेकिन इस क्लासों को आप लोग एक बार देखोगे तो आपको रियली अन आएगा कि वाह ऐसे भी science पढ़ी जाती है। या सेक्स डिटर्मिनेशन की प्रक्रिया, कैसे लिंग निर्धारण होते हैं, कैसे लड़का बनता है, कैसे लड़की पैदा होगी, ये सारी चीजें हैं। क्या अंडाणु शुक्राणु इनका निषेचन होने पर कैसे लिंग का निर्धारण होता है। आप मेंडल के नियमों को देखोगे, आप मेंडल के नियमों में लक्षण प्रारूप देखोगे, जीन प्रारूप देखोगे, मेंडल का फर्स्ट नियम, मेंडल का सेकंड नियम, मेंडल का थर्ड नियम, कैसे प्रैक्टिकल मेंडल जी ने किए थे। सबसे ज्यादा दिक्कत बच्चों को यहां से होती है, सर कौन सी किरण कहां से आई कहां से जाई, हमें तो कुछ समझ में नहीं आता है। आकृतियां छोटी बनेगी कि बड़ी बनेगी, आभासी बनेगी कि वास्तविक बनेगी, सी पर बनेगा कि अनंत पर बनेगा, ये प्रतिबिंबों का पता ही नहीं चलता है। लेकिन इन क्लासों को एंजॉय करोगे तो फिर आपका ये कभी रोना नहीं होगा कि सर हमें ये चीजें समझ में नहीं आई। आप लोगों की अंगुलियों पे होगा sir yes we can do it, है ना, ये चीजें हम कर सकते हैं क्योंकि आपने SEJU Sir से science पढ़ रखी है। आप लोग यहाँ पे देखोगे क्या दर्पण होते हैं, क्या लेंस होते हैं, दर्पण में क्या उसकी परिपाटी रहती है और लेंस में क्या परिपाटी रहती है, कैसे लेंस वर्क करता है, कैसे लेंस से किरण चित्र बनते हैं, मानव आंखों की संरचना के बारे में, मानव नेत्र की संरचना कंप्लीट मैंने हाथ से बना करके एक एक चीज को डिस्क्राइब कर रखा है। आप लोग देख सकते हैं मानव का नेत्र और रंग बिरंगा संसार जो ये चैप्टर है उसमें से आप लोग यहां से देख सकते हो कैसे निकट दृष्टि दोष, ऐस कैसे दूर दृष्टि दोष, ये दोष होते क्यों हैं, इनका निवारण अपन कैसे कर सकते हैं। और निवारण के साथ साथ मैं गजब की बात बता दूं, मानव में जितने भी दोष होते हैं एक एक चीज को मैंने लाइव सेशन के अंदर बहुत अच्छे से क्लासों में डिस्क्राइब कर रखा है। यस, आप लोग यहां से देख सकते हो प्रकाश के अंदर की घटनाओं में कैसे इसमें इंद्रधनुष बनते हैं, है ना। सूर्य सुबह के टाइम अपने को रेड लाल कलर का दिखाई देता है, लेकिन दोपहर के टाइम अपने को या, या पीले या फिर सफेद रंग का दिखाई देता है। क्या कोलाइडी विलयन होता है, कैसे प्रकीर्णन होता है, आकाश नीला क्यों दिखाई देता है, अंतरिक्ष यात्रियों को आकाश आ, ब्लैक क्यों दिखाई देता है, आकाश में तारे टिमटिमाते हुए क्यों दिखाई देते हैं, सारी चीजों का आपको वर्णन यहां से मिलेगा। ये अभी बोर्ड में पूछा गया क्वेश्चन था कि न्यूटन का जो प्रैक्टिकल था उसमें श्वेत प्रकाश है उसको मिला करके आप, है ना, और श्वेत प्रकाश में इंद्रधनुष, इनको कैसे आप स्पष्ट कर सकते हो। सबसे ज्यादा दिक्कत होती है बच्चों को ओम के नियम से। ये आपका ओम का नियम, कैसे वी और आई में संबंध होता है, विद्युत धारा क्या होती है, विभवांतर क्या होता है, आ, जूल का तापीय प्रभाव क्या होता है, और किलो वाट आवर्स क्या होता है, यूनिट क्या होती है, ये सारी चीजें आपको इसके अंदर मिलेगी। सबसे गजब की बात है कि आपको यहाँ पर श्रेणी क्रम और समांतर क्रम में सबसे ज्यादा दिक्कत होती है। श्रेणी क्रम में फॉर्मूला कैसे लाए, समांतर क्रम में फॉर्मूला कैसे लाए, घरेलू परिपथ कैसे होता है, कितना इसमें विभवांतर होता है, कितनी आवृत्ति होती है, सारी चीजें आपको सीखने को मिलेगी। और उसी के साथ साथ में चुंबकीय प्रभाव वाला चैप्टर, जिसमें आंद्रे मेरी एम्पियर ने किसी धारावाही चालक पर कैसे बल का इन्होंने अनुभव करवाया था, चुंबकीय क्षेत्र कैसे होता है, एक एक चित्र को मैंने हाथ से डिस्क्राइब कर करके बता रखा है। आप लोग यहाँ पे देखोगे किसी भी धारावाही चालक तार में जब विद्युत धारा बहती है तो उसमें कैसे चुंबक पैदा होता है, इन चीजों को देख सकते हो। धारावाही चालक चुंबकीय क्षेत्र में है तो उसमें कैसे चुंबकीय क्षेत्र प्रकट होता है, है ना। आप लोग यहां से देखोगे कि घर के अंदर कैसे शॉर्ट सर्किट होता है, क्या ओवरलोडिंग होती है, फ्यूज तार कितना लगाना चाहिए, कितनी उसकी रेटिंग स्केल होनी चाहिए, और फ्यूज तार लगाते हैं तो ये किस किस से बना होता है, इसका प्रतिरोध कितना होता है, इसका प्रतिरोध के साथ में मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है, बल्ब क्या होता है, बल्ब में कौन सी गैसें भरी जाती है, सारी चीजों को मैंने इतना गजब तरीके से करवा रखा। आप लोग देखोगे क्लासों को रियली एंजॉय आ जाएगा। फ्लेमिंग के राइट हैंड का लॉ और लेफ्ट हैंड का लॉ, उसके साथ में ये जनरेटर कैसे काम करते हैं, इलेक्ट्रिक मोटर कैसे काम करती है, और ये पर्यावरण का जो चैप्टर है आपके, उसमें ओजोन का अपघटन, ओजोन गैस का निर्माण, एक पर्यावरण के अंदर खाद्य श्रृंखला क्या होती है, पोषण स्तर क्या होते हैं, खाद्य जाल क्या होते हैं, और खाद्य जाल के साथ साथ में जो जैविक आवर्धन की घटनाएं हैं वो क्या होती है, एक एक चीज बता रखी है। एक पारितंत्र में ऊर्जा का प्रवाह कैसे होता है, दशमांश का नियम क्या होता है, ऊर्जा के पिरामिड कैसे बनते हैं, सारी चीजों को सीखना पड़ेगा टेंथ के अंदर। अगर आप लोग चाहते हो या आपके छोटे भाई जो अभी टेंथ में है और बहुत अच्छे से खुद की science की है ना जो मेमोरी है उसमें हंड्रेड में से हंड्रेड नंबर लाना चाहते हैं और हंड्रेड में से हंड्रेड खुद के बलबूते पे ये science अगर यहां से इस प्लेटफॉर्म से आपने अगर पढ़ ली तो फिर उसके बाद में जिंदगी में कभी ये नहीं होगा कि सर हमें science समझ में नहीं आती है, है ना। सीएफसी क्या है, यूएनईपी प्रोग्राम क्या है, 1987 का क्या है, या फिर ओजोन का डिफ्लेक्शन 1980 प्रोग्राम क्या है, ये सारी चीजें दिखाने के लिए आप लोगों को मैं थोड़ा सा ये बताना चाहता हूं। यस, आप लोग देख सकते हो क्या करना, ये जितना आपने कुछ देखा है इन सभी की क्लासें आप लोगों को बहुत अच्छे से और सिस्टमेटिक ढंग में आपको यहां मिलने वाली। क्या करना आपको, सिंपल सा आपको ऐसा करना है, आप लोग सबसे पहले लोगे अपना मोबाइल, और आपने मोबाइल लेने के बाद में कुछ नहीं, सिंपल सा काम करना है। जैसे आपके पास मोबाइल है, इस मोबाइल के अंदर आप लोग जाओगे प्ले स्टोर में, और प्ले स्टोर में जाकर के आप लिखोगे संकल्प क्लासेज बाड़मेर, तो संकल्प क्लासेज बाड़मेर का आपके सामने ऐप आ जाएगा। ऑफिशियल ऐप पे आप जाकर के उसको डाउनलोड कर लेना, और जैसे ही डाउनलोड करने के बाद में आप लोग जाओगे तो आपको ऐसा इंटरफेस मिलेगा।
जिसके अंदर आप लोगों को ये लोगो मिलेगा। पहले तो आपको मोबाइल की स्क्रीन पे ये ऐप मिलेगा, ऐप के बाद में आपको ये लोगो मिलेगा जिसमें फर्स्ट पे लिखा है ऑल कोर्स, सेकंड पे लिखा है आरबीएसई। और आप जैसे ही यहाँ पे टिक करते हो, आप जैसे ही यहाँ पे टिक करते हो आरबीएसई के ऊपर, तो आरबीएसई में SEJU Sir की सारी क्लासें आपको यहाँ से मिलने वाली है। फिर आपको क्या करना है, जैसे ही आप लोग वहां पे टिक करोगे तो आगे आपको ये ऐसा इंटरफेस मिलेगा जिसके अंदर व्यू डिटेल या फिर व्यू डेमो या बाय now, तीन ऑप्शन आपके सामने रहेंगे। आप यहां से व्यू डेमो पे क्लिक करके और व्यू डिटेल या व्यू डेमो पे क्लिक करके एक एक चीज को यहां से चेक कर सकते हो। सर ने कितनी क्लासें करवाई, कितना टाइमिंग इसके अंदर है, क्या क्या सेशन है, कैसे प्रश्नोत्तरी करवा रखी है, सारी चीजें आपको यहां से ऑफ हो मिल जाएगी। और फिर बाय now पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो बाय now पे जाते ही आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। और मैंने अभी आपके लिए इन क्लासों की प्राइस ओनली नाम मात्र की प्राइस मात्र तीन सौ निन्यानवे के अंदर करवा रखी है। और ये बहुत कम प्राइस के अंदर इतनी सारी चीजें आप लोग खुद किसी भी प्लेटफॉर्म से कंपेयर कर सकते हो। science इतनी क्वालिटी के साथ है ना, कहीं पे भी आपको इतनी समझ में नहीं आएगी जितनी यहां से आएगी, ये मेरा दावा है। और पूरी science पढ़ने के साथ आपका है ना कॉन्फिडेंस इतना हाई हो जाएगा। छोटा भाई है या आप खुद पढ़ रहे हो, है ना, अगर आप कंपटीशन की प्रिपरेशन कर रहे हो और अगर टेंथ की एनसीईआरटी नहीं पढ़ी है तो मैं कह रहा हूं कि आपको आगे की science समझने में बहुत दिक्कत आएगी। इसलिए 399 के अंदर बिल्कुल नाम मात्र की फीस के अंदर ये संकल्प क्लासेस बाड़मेर के साथ आप जैसे ही इसको जाकर के पे ऑनलाइन पे क्लिक करोगे तो पे ऑनलाइन पर क्लिक करते ही आपके सामने ऐसा इंटरफेस ओपन होने वाला है। और ये जो पेज आएगा इसके ऊपर आप लोग फोन पे यूज करते हो तो फोन पे से आपके मोबाइल से जो इसका चार्ज है नाम मात्र का वो इसे डिडक्ट हो जाएगा और ये कोर्स आपके मोबाइल में आकर के ऑल कोर्स के अंदर या my course के अंदर ऐड हो जाएगा। अगर आप पेटीएम यूज करते हो तो यहां से हो सकता है। आप लोग देखते हो कि मैं मोबाइल में पेटीएम यूज नहीं करता हूं तो आप लोग यहां पे अदर पे क्लिक करोगे और जैसे ही अदर पे क्लिक करोगे तो आपकी यूपीआई आईडी पूछी जाएगी। आप यूपीआई आईडी में जो कोई भी आपका भाई जो मोबाइल यूज करता है उसको कहना कि भाई साहब मेरे है ना संकल्प क्लासेस में SEJU Sir का ऐप लेना है, तो ऐप में आप लोग उससे रिक्वेस्ट दे सकते हो 399 की। और जैसे ही रिक्वेस्ट दोगे यूपीआई आईडी यहां पे पूछी जाएगी, आप उसकी यूपीआई आईडी जैसे ही इसमें एंटर करोगे, करना कुछ नहीं है, मोबाइल आपका होगा, मोबाइल आपके कोर्स, कोर्स आपके मोबाइल में जुड़ेगा, लेकिन पैसे जो है इसका चार्ज जो है वो उनके मोबाइल से डिडक्ट हो जाएगा। आपने उनके मोबाइल नंबर को यहां पे एंटर किया और मोबाइल नंबर को यहां पे एंटर करोगे तो सिंपल सा मोबाइल के अंदर जो चार्ज करेगा वो चार्ज उनके मोबाइल से कटेगा, लेकिन ये ऐप आपके मोबाइल में ऐड हो जाएगा। और फिर आप लोग यहां से जैसे ही ऐप आ, हो जाएगा उसके बाद में आप लोग सारी क्लासों का एंजॉय कर सकते हो। और फिर आप लोग इनसे रिलेटेड कोई भी किसी टाइप की अगर आप लोग मिस्टेक चाहते हो, आपको लगता है कि नहीं ये मेरे को दिक्कत हो रही है, यहाँ पे क्लास है कैसे एक्सेस हो रही है, तो इसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे आपको है ना हेल्पलाइन के नंबर मैं दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से आपको डायरेक्ट कॉल करना है। तो वो नंबर आपके नीचे डिस्क्रिप्शन में गिवन पड़े हैं, आप लोग अभी देख सकते हो। तो ये सारी चीजें मैंने आपको दिखाने की यहाँ पे कोशिश की है। और आप लोग अगर कंपटीशन की प्रिपरेशन कर रहे हो, कंपटीशन हो या फिर कोई भी छोटा भाई आपका अगर टेंथ में है या फिर आप खुद भी अगर कंपटीशन प्रिपरेशन कर रहे हो, तो पहले अपनी science को मजबूत करना पड़ेगा और science की मजबूत करने के लिए ये आपको भविष्य यहाँ से क्लासें अवेलेबल हो जाएगी। तो ये सारी चीजें आपको बहुत अच्छे से सीखने को मिलेगी। ओके, तो मैं आज के सेशन में आपको विदा चाहूँगा यहीं से, और ये बहुत अच्छी सी जानकारी मैंने आपको शेयर की है और आप लोग भी इस जानकारी को आगे से आगे शेयर करें। नाम मात्र की एक शुल्क के अंदर, लेकिन पूरा का पूरा science के पूरे के पूरे सिस्टमेटिक सिलेबस आपको अवेलेबल हो जाएँगे। So thank you, wish you all the best, bye.